नमस्कार किसान साथियों, real kisan channel में बहुत बहुत स्वागत है। किसान साथियों, आइए जानते हैं कि किस तरीके से जो है गेंदा की नर्सरी डालते हैं, क्योंकि अभी जो सीज़न आई हुई है वो गेंदा की नर्सरी डालने की सीज़न आ गई है। और मैंने जैसे कि कहा था आपसे कि हम जो पपाया का प्लांट, जो पपीता का प्लांटेशन कर रहे हैं, तो उसमें हम जो मिश्रित खेती के रूप में लेंगे वो गेंदा लेंगे। तो गेंदा की खेती किस तरीके से इसकी नर्सरी पड़ेगी तो उसकी पूरी मैं डिटेल आपको दूंगा। तो पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि मैंने इसका जो है प्रिपरेशन कैसे किया है। तो इसकी शुरुआत के पॉइंट में कुछ आपको पहले दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मैंने जो है क्यारियाँ तैयार की हैं। अभी मैंने इसकी जो है गुड़ाई की है। ये गुड़ाई की हुई क्यों की हुई है कि इधर जैसे कि ये मैंने पपीता लगाया था, ये कुछ हिस्से में जैसे बारिश ज़्यादा होने के कारण क्या हुआ है कि कुछ हिस्से में ये आप देख सकते हो खरपतवार भी उगाया है। तो इसका भी हम जो निदान करेंगे वो आपको अपडेट दूंगा इसका कि किस तरीके से हमें पपीता को खरपतवार मुक्त रखना और किस टेक्निक से हम इसमें हर्बिसाइड भी लगा सकते हैं। तो वो आगे का प्रोसेस मैं आपको दूंगा। पहले मैं आपको देता हूं कि किस तरीके से गेंदा की हमें नर्सरी तैयार करनी है। तो ये हमने क्या काम किया, ये फावड़े की सहायता से हमने पहले इसकी गुड़ाई की है। ये आप देख सकते हो, ये पूरी गुड़ाई की हुई। अब ये पूरी गुड़ाई होने के बाद क्या हुआ, मिट्टी जो है थोड़ी पोली हो गई है। तो मिट्टी जब पोली हो जाएगी और इसमें खरपतवार भी जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। तो अब हम इसको पूरा समतल करके जैसे जैसे आगे हम इसमें प्रोसेस करते जाएंगे वो पूरी आपको डिटेल इसमें देते जाएंगे वीडियो कि किस तरीके से इसको समतल करना है, कैसे हमें इसमें गोबर की खाद मिलानी है, फिर हमें कैसे इसकी बिजाई करनी है। तो वो पूरा मैं अपडेट आपको इसमें देने वाला हूँ। तो अब इस बेड को हमने साथियों तैयार कर लिया है और तैयार करके हमने इस पे जो है बीज छींट दिया। बीज को आपको इस तरीके से छींटना है कि इकट्ठा भी नहीं गिरे और ज़्यादा दूर भी ना हो। आप देखेंगे नज़दीक से ये पूरा मैंने बीज छींट रखा, देखो ये जो आप देख रहे हो ये बीज है, ये मैंने इस पे पूरा बीज छींट रखा है, ये देखो। अब हम इसके ऊपर से जो है हमारे पास जो है कंपोस्टिंग खाद है बकरी की लहड़ी, तो हम इसको पूरा बकरी की लहड़ी से ऊपर से ये डाल रहे हैं जिससे ये बीज कहीं हिले डुले ना। और इसको हम फिर इसके ऊपर से हम इसकी पानी से सिंचाई करेंगे। सिंचाई करने के बाद हम इसको पन्नी से ढकाएंगे। तो आपको हम दिखाएंगे आगे चल के। अभी बुवाई करके मैं इस पर थोड़ा कंपोस्ट की खाद डाल दूं, ये रखी हुई है, ये डाल के फिर मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो जैसा आप देख रहे हैं किसान साथियों के ये मैंने पूरी इसमें बुवाई करने के बाद और मैंने इसको कवर कर दिया। अब ये कवर जो है दो से तीन दिन तक रहेगा, क्योंकि दो से तीन दिन तक कवर होने में क्या होगा कि इसमें गर्मी पैदा हो जाएगी और गर्मी पैदा होने से जो जर्मिनेशन रेट है वो ज़्यादा होगा।
तो अच्छा जो है नर्सरी तैयार होगा। अब इसमें मैंने जो दिया था वो मैं आपको एक बार बताता हूँ। अब इसमें जो मैंने डाला है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि मैंने क्या क्या डाला है। इसमें मैंने बकरी की जो लहड़ी की खाद होती है वो डाली है, मतलब कंपोस्टिंग खाद डाली है। चाहे आप गोबर की ले लो, चाहे बकरी की ले लो, कोई भी ले लो, चाहे वर्मी कंपोस्ट ले लो, मतलब सड़ी हुई होनी चाहिए, पर्पस सड़े का है, तो वो मैंने डाली है इसमें। और मैंने इसमें डाला है क्लोरोपाइफास। क्लोरोपाइफास इस वजह से डाला है, इसमें लगभग मैंने डाल दिया सौ ग्राम पानी में घोल के इसमें दे दिया। वो क्यों दे दिया है कि जिससे इसमें कोई भी कीट वीट न लगे जड़ के अंदर। कई बार रहता ऐसा होता है कि इससे जड़ में कीट लग जाता है, तो वो नहीं लगेगा, तो क्लोरोपाइफास दे दिया। और इसमें जब मैंने पानी चलाया है, जब मैंने पानी चलाया है तो थोड़े से दाने मैंने डीएपी के डाले हैं, लगभग इसमें 200 ग्राम। और ये जो बेड है हमारी वो लगभग 15 बाई तीस की है, तो इसमें मैंने लगभग 100 ग्राम डीएपी घोल के और उसमें पानी के साथ चला दी। तो ये सब मैंने दिया है इसलिए कि नर्सरी स्वस्थ और जल्दी से जल्दी निकल के आ जाए। अब इसमें देखते हैं कितने दिन बाद इसमें जर्मिनेशन होता है, तो वो भी मैं आपको अपडेट दूंगा कि किस तरीके का जर्मिनेशन इसमें हुआ है, तो वो आगे आपको मैं उसमें दूंगा। अगर ये आप लोगों को जानकारी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।